अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, जैसा कि कल वाली वीडियो मैंने कहा था कि आज यानी कि सोमवार को क्यू एन ए वीडियो होगी, जिसमें आप लोगों के कुछ सवालों के जवाब दिए जाएंगे। तो आप में से जितने लोगों ने भी कल वाली वीडियो के नीचे में कमेंट किया था सबको रिप्लाई दे दिया हूं। उनमें से कुछ सवालों को यहां पर मैंने लिया है, उसी का जवाब देने वाला हूं। तो दोस्तों, आज का जो है सबसे पहला सवाल यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने पूछा है, इसको कंपनी में काम करते हुए आठ साल हो चुके हैं, अब ये भाई घर जाना चाहते हैं तो कंपनी वाले बोल रहे हैं कि तुमको बोनस नहीं मिलेगा, तो इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको कंपनी वाले बोनस नहीं देते हैं तो आप लेबर मिनिस्ट्री में जाकर के कंप्लेंट कर सकते हैं। अब वहाँ पर कितना टाइम लगेगा इसका फैसला आने के लिए, इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता है। दोस्तों, अगला जो सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने कहा है कि मैं कंपनी को बिना बताए घर आ गया, तो अब कितना दिन के बाद जो है मैं कतर जा सकता हूँ, मेरा वीज़ा इशू होगा। आपका जब आईडी कैंसिल हो जाएगा, कंपनी वाले आपके इकामे को कैंसिल कर देंगे, तो आप जो है न्यू वीज़ा के लिए ट्राई कर सकते हैं, आपका वीज़ा कभी भी इशू हो सकता है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को एक और ज़रूरी चीज़ बताना चाहूँगा, वो ये कि अभी के टाइम में वीज़ा बहुत कम मिल रहा है, तो इसीलिए अगर आपको अर्जेंट नहीं है तो थोड़ा सा वेट करने के बाद में आप वीज़ा के लिए अप्लाई करें। बहुत सारे लोगों का वीज़ा रिजेक्ट आ रहा है, तो ऐसा ना हो कि आपका वीज़ा भी रिजेक्ट हो जाए। दोस्तों, आज का जो तीसरा सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने पूछा है कि सर मेरा आईडी एक्सपायर हो चुके तीन महीना हो चुका है, दो महीना का फाइन भी चल रहा है, कंपनी भी ब्लॉक है, तो हमको कंपनी चेंज करना होगा। तो जिस कंपनी में ये भाई चेंज करके जा रहे हैं तो वो कंपनी वाला पाँच हज़ार पाँच सौ रियाल बता रहा है आईडी सब मिलाकर। यहाँ पर मैं आपको एक ज़रूरी सजेशन देना चाहूँगा, वो ये कि आपने बताया है कि आपके ऊपर में गरमा चल रहा है, आपकी कंपनी भी ब्लॉक है, तो इस सिचुएशन में आपको कंपनी चेंज करने में दिक्कत होगी। तो यहाँ पर जो सामने वाली कंपनी है जो कि आपसे पाँच हज़ार पाँच सौ रियाल मांग रही है, तो आप आंख बंद करके उसको पैसा मत दें। ऐसा ना हो कि पैसा देने के बाद में वो जो है टाल मटोल करने लगे और आपका पैसा फंस जाए। जब तक सिस्टम में अप्रूवल नहीं हो जाएगा उससे पहले पहले कंपनी वाले को आप पैसा मत दें, वरना ऐसा ना हो कि आपको बाद में पछताना पड़े। दोस्तों, इस सवाल का जवाब आप लोगों को अगला कमेंट में मिलेगा। तो हम चलते हैं अगले कमेंट की तरफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप में से किसी भाई ने पूछा है कि अगर कंपनी ब्लॉक हो जाए तो स्पॉन्सरशिप चेंज होगा या नहीं होगा। एनओसी लेटर है मेरे दोस्त के पास। आप जिस न्यू कंपनी में जा रहे हैं अगर वो कंपनी ब्लॉक है तो ज़्यादा चांस है कि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाए, लेकिन आपकी खुद की कंपनी ब्लॉक है, आप जिस नई कंपनी में जा रहे हैं वो कंपनी ब्लॉक नहीं है, तो इस सूरत में क्या है कि अप्रूवल आने के लिए आपको कुछ दिन वेट करना पड़ सकता है। हो सकता है कि आप लोगों को एक महीना या दो महीना तक का भी वेट करना पड़ सकता है। इस सवाल को देखने के बाद मैंने कतर में मौजूद अपने एक आदमी से पूछा तो उन्होंने यही कहा कि अगर कंपनी ब्लॉक हो तो अप्रूवल आने में टाइम लगता है, महीना दो महीना भी लग सकता है, लेकिन अगर कंपनी ब्लॉक न हो तो एक दो दिन के अंदर में भी अप्रूवल आ सकता है, आसानी से चेंज हो जाता है। अगर आपकी कंपनी आपके साथ में फुल सपोर्ट कर रही है चेंज करने के लिए तो आप जो है चेंज करने के लिए अप्लाई कर दें, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, आपको अप्रूवल मिल जाएगा। दोस्तों आज का जो अगला सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। यहाँ पर मुझसे पूछा जा रहा है कि इंडियन वर्क वीज़ा के बारे में कोई अपडेट है या नहीं है। तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इंडियन वर्क वीज़ा जो कि कतर में इशू होता है, इसके बारे में फ़िलहाल अभी कोई न्यू अपडेट नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कतर में इंडियन लोगों का वीज़ा बहुत कम इशू होता है, अक्सर बेशतर लोगों का रिजेक्ट हो जाता है, बहुत ही कम लोगों का पास हो पाता है। दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को अगला सवाल नज़र आ रहा होगा, ये जो है बहुत ही लंबा चौड़ा सवाल है। इस भाई का पूछना यह है कि मान लीजिए कतर में क्या है कि आईडी एक्सपायर होने के बाद में तीन महीने का ग्रेस पीरियड मिलता है, तो नब्बे दिन के अंदर में आप लोगों को इकामा लगवाना होता है या ये कि अपना इकामा जो है कैंसिल करवा के आप घर जा सकते हैं। तो इस भाई का कहना है कि नब्बे दिन गुजरने के बाद में अगर हम घर जाना चाहें तो हमको फ़ाइन देना होगा या नहीं देना होगा। तो यहाँ पर बताना चाहूँगा, अगर आप नब्बे दिन गुजरने के बाद में जाते हैं तो जितना दिन गुजरेगा उसी हिसाब से पर डे दस रियाल के हिसाब से गरामा देना होगा। अगर आप नब्बे दिन के अंदर में घर चले जाते हैं अपना इकामा कैंसिल करवा के, तो आपको कोई भी फ़ाइन नहीं देना होगा, बल्कि आईडी का जो कैंसिल चार्ज होता है वही चार्ज सिर्फ लगेगा, उसके अलावा दूसरा कोई फ़ाइन नहीं लगेगा। जबकि आज का जो लास्ट सवाल है आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। आप में से किसी भाई ने पूछा है कि कतर में इंडियन पासपोर्ट को हम कितना दिन पहले तक रिन्यू कर सकते हैं, तो इसका जवाब है कि कोई फिक्स डेट नहीं है। आप चाहें तो अपने पासपोर्ट को साल भर पहले भी रिन्यू करवा सकते हैं, छः महीना पहले भी रिन्यूअल करवा सकते हैं एक्सपायर होने से पहले, या ये कि आप चाहें तो दो साल पहले भी रिन्यू करवा सकते हैं। ऐसी कोई जो है दिक्कत की बात नहीं है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत सारी नई जानकारी मिली होगी। वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।